स्वागत है आपका School Raj Theory में। आज हम आरंभ करने जा रहे हैं कक्षा सात का ganit ka grahkarya, जो कि दिनांक 15 फरवरी 2021 का है। पाठ है त्रिभुज और उसके गुण। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला प्रश्न है, त्रिभुज एबीसी के छह अवयव, अवयव मतलब तीनों भुजाएं और तीनों कोणों के नाम लिखें। तो त्रिभुज बना रखा है, भुजा क्या होती है? ए बी, बी सी और ए सी, जैसा हमने लिख दिया है। और कौन कौन से होते हैं? कौन ए, कौन बी और कौन सी। प्रश्न नंबर दो है, प्रत्येक भुजा, प्रत्येक त्रिभुज का भुजा के आधार पर वर्गीकरण करना है, हमें भुजा के आधार पर करना है। तो इसमें आप देख रहे हैं दो भुजाएं समान हैं पहले में आठ और आठ, बी सी और ए सी बराबर है आठ के। तो दो भुजाएं बराबर होती हैं तो वह त्रिभुज कौन सा कहलाता है? समद्विबाहु त्रिभुज। तो पहला कौन सा हो जाएगा? समद्विबाहु त्रिभुज हो जाएगा। दूसरा आप देख रहे हैं इसकी तीनों भुजाएं समान हैं, सात सात और सात। तो ए बी, बी सी और सी ए बराबर हैं सात के बराबर, तो ये कौन सा त्रिभुज होगा? समबाहु त्रिभुज। दूसरा हो जाएगा समबाहु त्रिभुज। तीसरा है तीनों भुजाएं हमें असमान दिखाई दे रही हैं, मतलब तीनों भुजाएं समान नहीं हैं, तो ये कौन सा हो जाएगा? विषमबाहु त्रिभुज। तीसरा हो जाएगा विषमबाहु त्रिभुज। अगला प्रश्न देखते हैं। प्रश्न नंबर तीन है, प्रत्येक त्रिभुज का कोण के आधार पर वर्गीकरण कीजिए। तो हम देख रहे हैं पहला कोण हमें दिखाई दे रहा है जो कि नब्बे डिग्री का दिखाई दे रहा है, बी। तो बी बराबर नब्बे डिग्री समकोण है, तो त्रिभुज कौन सा होगा? समकोण त्रिभुज होगा। अगला है, इसमें हमें तीनों कोण बराबर दिखाई दे रहे हैं, तो तीनों, या फिर ऐसे भी दिख सकते हैं ये तीनों कोण छोटे हैं। अगर नब्बे से छोटे होते हैं तीनों कोण तो वह क्या क्या कहलाता है? न्यून कोण। तो त्रिभुज कौन सा होगा? न्यून कोण त्रिभुज होगा। अगला है, इसमें हम देख रहे हैं एक कोण एक सौ, एक कोण नब्बे डिग्री से ज़्यादा है। अगर नब्बे डिग्री से एक कोण ज़्यादा होता है तो वह त्रिभुज अधिक कोण त्रिभुज कहलाता है। तो तीसरा त्रिभुज कौन सा कहलाएगा? अधिक कोण त्रिभुज। प्रश्न नंबर चार है, त्रिभुज की माध्यिका किसे कहते हैं? त्रिभुज की किसी भुजा के मध्य बिंदु को उसके सामने वाली, सामने वाले शीर्ष से मिलाने वाली रेखा को त्रिभुज की माध्यिका कहते हैं। त्रिभुज की माध्यिका किसे कहते हैं? भुजा के मध्य का जो बिंदु होता है उसके सामने वाले शीर्ष से मिलाने वाली रेखा को त्रिभुज की माध्यिका कहते हैं। प्रश्न नंबर पांच है, एक त्रिभुज में अधिकतम कितने शीर्षलंब हो सकते हैं? एक त्रिभुज में अधिकतम तीन शीर्षलंब हो सकते हैं। आशा करता हूं आप ये गृह कार्य आसानी के साथ पूरा कर पाए होंगे। इसी प्रकार आगे भी करने के लिए जुड़े रहिए चैनल के साथ। लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।